नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका Bhadra IAS Academy में। आज का डेट है 26th of July 2023 and daily के current affairs के न्यूज एनालिसिस के डिस्कशन में मैं शुभदीप आप सभी का स्वागत करता हूं। चलिए सबसे पहले आज का बिना टाइम वेस्ट किए हुए न्यूज एनालिसिस डिस्कस करते हैं। स्टार्टिंग करते हैं Assam Tribune के इस न्यूज से, जहां पर हम लोग बात करेंगे एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स। जी हाँ, ये किसके द्वारा निकाला जाता है? नीति आयोग के द्वारा, राइट। क्लियरली लिखा हुआ है आसाम का रैंक जो है ना 21 है। ध्यान से देखिएगा, हमारे जो जितने सारे स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज हैं उसमें आसाम का रैंक 21 है, तो अच्छा नहीं है कोई रैंक, काफी ज्यादा पीछे है, ठीक है। तो आसाम का रैंक is 21 इन नीति आयोग का एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स, राइट। और ये रैंक क्योंकि पुअर है और इस रैंक में पुअरनेस किस लिए आया है आसाम का, उसके कुछ कुछ रीजंस भी लिखे हुए हैं। क्योंकि आसाम अगर देख लोगे एक्सपोर्ट, देखो नाम से पता चल रहा है ना किसका इंडेक्स है, एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस, that is इस स्टेट से एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस कैसी है ओवरऑल, तो वो काफी ज्यादा पुअर है। क्यों? क्योंकि अगर इंफ्रास्ट्रक्चर वाइज देखोगे, yes Assam is at poor front as compared to different other states, as compared to other 20 states और यूनियन टेरिटरीज जो कि आसाम से रिस्पेक्टिवली बेटर है। Connectivity, yes as compare to other states, ये सब चीजें जो है overall connectivity, research and development या फिर ट्रेड सपोर्ट के सेक्टर में अगर देख लीजिएगा, overall conditions are respectively poor. Now ये पूरा जो एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स है उसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। That export preparedness index एक कॉम्प्रिहेंसिव टूल है जिसके तहत मेजर किया जाता है कोई भी रीजन का export preparedness of various states and union territories, और ये निकाला ही जाता है नीति आयोग के द्वारा। और यस, एक्सपोर्ट अनडाउटेडली कोई भी स्टेट के लिए, कोई भी यूनियन टेरिटरी के लिए ये काफी ज्यादा वाइटल होता है। क्यों? क्योंकि उस स्टेट, उस यूनियन टेरिटरी का जो इकोनॉमी है ना, उसको स्टिमुलेट करने में और वहां पर डेवलपमेंट लाने में एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, राइट। सो इंडेक्स कहीं ना कहीं अंडरटेक करता है कॉम्प्रिहेंसिव एनालिसिस स्टेट और यूटीज का एक्सपोर्ट रिलेटेड पैरामीटर्स, और इन देखती है that overall export related parameters में या स्ट्रेंथ है या वीकनेस है, तो स्ट्रेंथ्स को जो है और भी इंप्रूव करने की कोशिश की जाती है और वीकनेस को do away करने की कोशिश की जाती है। और इसको कुछ कुछ पिलर्स के माध्यम से हम लोग कैलकुलेट करते हैं। What are those pillars? The pillars are policy, है ना, the pillars is business ecosystem, export preparedness and export performance. देखो ये पिलर्स कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पास्ट ईयर के क्वेश्चंस में अगर देख लीजिएगा, है ना, मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स के क्या क्या सब कंपोनेंट्स है उनके बारे में भी एक एमसीक्यू क्वेश्चन हुआ आया था, right. So that's why this pillar is very important. And don't worry, I will give you the PDF of this whole thing whatever we are discussing now in the description box below, आप वहां पर जाकर इसको डायरेक्टली डाउनलोड भी कर सकते हो। सब नेक्स्ट, नेक्स्ट न्यूज जो हम लोग बात करेंगे ये मरीन हीट वेव्स के बारे में। क्यों न्यूज में था, ध्यान से देखना। अप्रैल 2023 में एवरेज जो daily global sea surface temperature है ना, वो रीच हो गया था रफली अराउंड 21.1 डिग्री सेंटीग्रेड। ध्यान से देखना क्या बोल रहा हूं, average daily global sea surface temperature, मैं एनुअल का बात नहीं कर रहा हूं, ठीक है, डेली। और डेली जब इतना हो जाए ना, एनुअल जो एवरेज होता है वही तो इतना होना चाहिए, बट अगर डेली अगर ऐसा हो रहा है तो yes it is the matter of concern. और जब डेली सी सरफेस का globe, daily global average temperature जब इतना हो, yes that is again a matter of concern and this leads to marine heat waves. So marine heat waves का कैरेक्टरिस्टिक्स ही अगर देख लीजिएगा, इसका कैरेक्टरिस्टिक्स क्या बोलता है, एक मरीन हीट वेव जो है कोहेरेंट रीजन में, एक पर्टिकुलर रीजन में जब कोई रीजन का सी सरफेस जो टेम्परेचर होता है एक्सट्रीमली वार्म हो और वो वार्मनेस लास्ट करे for few days to few months as well, इस टाइप के सिचुएशंस में वहां पर आता है marine heat waves. Marine heat waves occur करता है जब sea surface temperature are higher than usual for a lengthy period. वही बोला गया, या तो डेज तक के लिए या फिर मंथ्स तक के लिए भी अगर हाई टेम्परेचर कंटिन्यूड रहे तब हम उस फेज को बोलेंगे marine heat waves. Now marine heat waves के नेगेटिव इंपैक्ट हमको बहुत ज्यादा मिलता है, जैसे कोरल ब्लीचिंग इससे हो सकता है। ऑफ कोर्स आप लोगों ने कोरल्स के बारे में अपने ज्योग्राफी क्लासेस में पढ़ा ही होगा, अगर नहीं पढ़ा होगा तो yes any time you can attend our classes, you just need to call on to this number to get admission in Bhadra IAS Academy. Anyways, next हम लोग अगर बात करें देन सी ग्रासेस भी डैमेजेस होते हैं। सी ग्रासेस ही नहीं, केल्प फॉरेस्ट जो होते हैं सी के भीतर ही, of course they are also been getting damage and yes negative impact हमें इनडायरेक्टली देखने को मिलता है fishing industries. But these are not only the prominent negative impacts, rather there are different other negative impacts as well. जैसे अगर देख लोगे एसिड सी एसिडिफिकेशन हमें बढ़ता हुआ देखने को मिलता है, बहुत समय ऐसे केसेस हमें देखने को मिलते हैं जहां पे सी का जो वाटर है वो डीऑक्सीजन हो जा रहा है, राइट। और ऑफ कोर्स डोंट वरी, मैं बोल रहा हूं ना, ये जो पीडीएफ रहेगा ना वो आपको दिया हुआ रहेगा, don't worry about it, right. Same anyways, next is biodiversity and habitat loss तो होता ही है। बहुत समय बहुत सारे फिशिंग स्पीशीज का मास मोर्टेलिटी देखने को मिलता है, स्पीशीज एक रीजन से दूसरे रीजन माइग्रेट कर जाती है। फॉर एग्जांपल जैसे कोरल्स की बात, राइट, कोरल्स कहां पर हमें देखने को मिलता है, ट्रॉपिकल ओशंस में देखने को मिलता है। अब अभी क्योंकि ओशनिक वार्मिंग हो रही है इसलिए कोरल्स का वहां पर सर्वाइवल मुश्किल हो जा रहा है, इसलिए अभी देखने को मिल रहा है दैट कोरल्स जो धीरे धीरे टेम्परेट वाटर्स में शिफ्ट कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि टेम्परेट वाटर्स वाले रीजन का जो टेम्परेचर है वो धीरे धीरे हाई हो रहा है। समझ रहे हो बात? सो वही चीज बोला गया दैट स्पीशीज का, और सिर्फ कोरल्स ही नहीं, बहुत सारे मछलियों के स्पीशीज भी एक रीजन से दूसरे रीजन इसलिए माइग्रेट कर रही है, जिसके कारण उस रीजन में फूड वेब डिसरप्ट हो जा रहा है एंड कहीं ना कहीं हैबिटेट जो है वो नुकसान में रह रहा है। यही नहीं, लार्जर अगर एंगल में देख लीजिएगा इससे लेकिन इकोनॉमिक क्राइसिस हो रहा है। क्यों? क्योंकि बहुत फिश के ऊपर जो है इंसान कम्युनिटीज जो है we humans are directly dependent on them. इसीलिए बोला गया दैट अगर ये मोर्टेलिटी बढ़े जा रहा है ना, तो इससे क्या हो रहा है, तो इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट स्पीशीज जो है वो हम लोग कैच नहीं कर पा रहे हैं, तो इससे क्या बोल सकते हैं, नेगेटिव नुकसान हो रहा है। यस एब्सोल्युटली हो रहा है, राइट। इनफैक्ट बोला जा रहा है दैट ये जो मरीन हीट वेव्स है इसके कारण जो इंपैक्ट अभी के समय में देख लीजिएगा वो 10x बढ़ गया है, 10x compare to pre industrial times, जो क्या बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा है। यही नहीं, 50% इंक्रीज हमें देखने को मिला है you know marine heat waves के इंसिडेंसेस में 50% इंक्रीज हमें देखने को मिला है इन पास्ट 10 इयर्स में। कैन यू इमेजिन, मतलब पास्ट 10 इयर्स में जो आ, ये क्लाइमेट चेंजेस की बात करें या फिर जो भी है, ये कितना ज्यादा फास्ट रेट में हो रहा है। Yes that is what, right. और बोला गया बाई ट्वेंटी टू थाउजेंड वन हंड्रेड जब आएगा तब तक 20 से 50 more marine heat waves, in fact इससे भी ज्यादा हो सकता है, बोला जा रहा है दैट आने की संभावनाएं हैं, right. So yes, it is a matter of huge concern which should be you know of course taken in consideration. Anyways, सवाल होता है what are the causes of marine heat waves. देखो कुछ कुछ कॉजेज है, जैसे ओशन करंट तो one of the major cause है, क्योंकि ओशन करंट मतलब क्या, हम लोग दो टाइप ऑफ करंट मानते हैं ओशन करंट, एक होता है वार्म ओशन करंट, एक होता है कोल्ड ओशन करंट। वो वार्म ओशन करंट बोलो या कोल्ड ओशन करंट बोलो, ये कुछ कुछ रीजन में patches of warm water create कर सकता है, ठीक है, पहली बात तो। दूसरा विंड्स, अब विंड से क्या होता है, अब देखो क्या होता है, यूजुअली सनलाइट, जैसे सन है यहाँ पर, राइट, और यहाँ पे if this is a ocean, this is a sun, तो सन की इंटेंसिटी बढ़ती है, ओशन गर्म होता है। अब विंड्स क्या करता है, विंड जो है एक रीजन का ओशन को दूसरे रीजन में, मतलब ओशन के लेयर्स को एक रीजन से दूसरे रीजन भगाता है, है ना। अब सोचो वहीं पर अगर विंड्स ही ना बहे, कोई रीजन में अगर विंड्स ही ना बहे, तो क्या सोचो ये अगर लेयर ऑफ वाटर है, क्या इस लेयर ऑफ वाटर को इस रीजन में जाएगा? नहीं ना, क्योंकि विंड तो बह ही नहीं रहा है, है ना, वेव्स कहां से आएंगी, नहीं होगी। तो उसके कारण क्या हो रहा है, अपर वाला लेयर जो है बहुत ज्यादा गर्म हो जा रहा है, हद से ज्यादा गर्म हो जा रहा है, और लोअर वाला लेयर जो है ठंडा ही है, क्योंकि लोअर लेयर में तो इफेक्टिव पेनिट्रेशन कहां तक होता है सन का, ऊपर का 200 मीटर्स तक ही तो होता है, नीचे लेयर्स में होता है नहीं ना, तो नीचे लेयर्स ठंडा ठंडा रह जाता है, ऊपर वाला गर्म का गर्म हो जाता है। तो क्या आया यहाँ पे, मरीन हीट वेव आया ना। दूसरा next is climate change. Climate change अगर देख लीजिएगा, जैसे बहुत सारे इवेंट्स आपने सुना है, अल नीनो सदर्न ऑसिलेशन के बारे में, वॉकर सर्कुलेशन के बारे में, रिवर्सल ऑफ वॉकर सर्कुलेशन कब आता है, अल नीनो जब आता है। अब जब अल नीनो आएगा तब क्या होगा, ऑफ कोर्स ईस्टर्न पैसिफिक अगर देख लीजिएगा उसका टेम्परेचर, सी सरफेस टेम्परेचर बढ़ जाएगा, हो जाता है ना। तो yes, these are the reasons behind occurrence of marine heat waves that we have seen so far. Anyways, next news में आता है, हिंदुस्तान टाइम्स से लिया गया है। यहां पर हम लोग बात करेंगे Gaganyaan human space flight mission के बारे में। क्यों न्यूज में था? क्योंकि Gaganyaan human space flight mission was successfully tested किसके द्वारा? भाई इसरो। कहां पर? इसरो प्रोपल्शन कॉम्प्लेक्स, जो क्या महेंद्रगिरी तमिलनाडु में। सो, ये जो मैन्ड मिशन है, कहा जा रहा है it will be the first ISRO का human space flight mission. And USA की बात करो, रशिया की बात करो, चाइना की बात करो, they are the only three countries, only three countries to have conducted human space flight missions yet. और इसके बाद अगर इंडिया करेगी तो yes, India will be the fourth country to achieve this feat. ये लॉन्च किया गया ऑफ कोर्स बाय इसरो का GSLV mark three space satellite के द्वारा, जो कि एक three stage heavy lift vehicle है। एंड अगर इस मिशन की सिग्निफिकेंस की अगर बात करें तो अनडाउटेडली इंडिया जो है ना, इस मिशन के साथ साथ सेल्फ रिलायंस अटेन कर लेगा। Self reliance in the sense that आपको तो पता ही है हमारा मेक इन इंडिया इनिशिएटिव है दैट जिससे हम अपने देश में ही चीजों को बनाएंगे, बट मेक इन इंडिया के साथ साथ हम लोग आत्मनिर्भर भी बन रहे हैं। मतलब पहले जो इंडिया दूसरे कंट्रीज के ऊपर डिपेंडेंट होती थी, राइट, वो अभी इंडिया अपने से ही हमारे लोगों को ही you know space में भेजेगी, राइट। सो अपने आत्मनिर्भर हो जाएंगे हम लोग, अपने फ्लाइट्स, अपने देश में फ्लाइट्स बना, अपने रॉकेट्स से ऑफ कोर्स अंतरिक्ष में उसको भेज रहे हैं और ऑफ कोर्स उसको चला रहे हैं। सो, इंडिया का जो रिलायंस है ऑन आउटसाइड असिस्टेंस वो घट जाएगा। चलो, फोकस जो है रीजनल नीड्स में बढ़ेगा, क्योंकि देखिएगा आप दैट गगनयान जो है ना वो कंसंट्रेट है ऑन द रीजनल डिमांड्स। क्योंकि देखो अभी क्या है, अभी इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है, दूसरे कंट्रीज जैसे चाइना मान लो, यूएसए मान लो, रशिया मान लो, ये लोग पैसे बहुत चार्ज करते हैं। अब इंडिया में कहीं ना कहीं एक लोअर चीप ऑल्टरनेटिव होने वाला है। स्ट्रेंथन कहीं ना कहीं इंटरनेशनल टाइज होगी एक स्ट्रेंथन, क्योंकि बहुत सारे कंट्रीज, यूएई देख लो, इसराइल ले लो, है ना, वो यूरोपियन कंट्रीज देख लो, हमारे पास ही आएंगी दैट अरे भाई इंडिया में इतना सस्ता है, चलो भाई यहीं से भिजवाए। कहीं ना कहीं एक क्रेडिबिलिटी भी हमारी बढ़ेगी और इंटरनेशनल टाइज भी बढ़ेगा। आर एंड डी की बात करें, रिसर्च एंड डेवलपमेंट की बात करें, या फिर कोई रोबोटिक्स प्रोग्राम की बात करें, यस, इन सारे सेक्टर्स में कहीं ना कहीं इंडिया विल लीप फॉरवर्ड, है ना। तो इसीलिए yes we are reading about this thing. Next next हम लोग बात करेंगे ICED 3.0 stands for India climate energy dashboard. क्यों? क्योंकि ऑफ कोर्स रिसेंटली नीति आयोग ने इसको रिलीज किया है, इंडिया क्लाइमेट एनर्जी डैशबोर्ड। याद रहेगा अगर क्वेश्चन में आ गया इंडिया क्लाइमेट एनर्जी डैशबोर्ड किसने रिलीज किया, NITI Aayog will be the answer, yes perfect. So India climate energy dashboard के बारे में बात है, ये इंडिया का वन स्टॉप प्लेटफॉर्म होने वाला है जहां पर रियल टाइम डेटा आपको मिलेगा। जी हां, आप रियल टाइम डेटा एक्सेस कर सकते हो एनर्जी सेक्टर का, क्लाइमेट और रिलेटेड इकोनॉमिक डेटाबेस, जो क्या ऑफ कोर्स, अ, यहां पे हमें देखने को मिलेगा। और ये डेवलप किया जा रहा है भाई NITI Aayog in collaboration with energy और क्लाइमेट थिंक टैंक जिसका नाम है वसुधा फाउंडेशन। इनफैक्ट ये जो ICD that is India climate energy dashboard होने वाला है, ये रियल टाइम डेटा प्रोवाइड करेगा जिसमें आप इनबिल्ट एनालिसिस भी देख पाओगे to track the climate action progress, that overall climate actions में हम लोग कैसे आगे बढ़ रहे हैं। ओवरऑल अगर इसकी सिग्निफिकेंस की बात करें तो यस, अच्छा ये माफ, माफ करना, या अगर इसके सैलेंट फीचर्स या फिर सिग्निफिकेंस की बात करें तो यस यूजर फ्रेंडली प्लेटफॉर्म होने वाला है पहली बात तो, राइट। और ये इनेबल करेगा freely access and analyse the data using analytical engine जो भी बना हुआ है इसमें। It will facilitate insight and enhance the understanding of energy and climate sector. In fact यही नहीं, डैशबोर्ड जो है ना ऑफर करेगा more than 500 parameters, over 2000 infographics और नंबर ऑफ इंटरैक्टिव विजुअलाइजेशन, जिससे अलाउ किया जाएगा यूजर्स को दैट यूजर गेन कर सकते हैं एक होलिस्टिक अंडरस्टैंडिंग इन इंडिया का एनर्जी सेक्टर। यही नहीं, ये जो डैशबोर्ड है ना, dashboard will also offer information and economy and demography for the comparative study. मतलब ओवरऑल जो सारे इंफॉर्मेशन दिए हुए रहेंगे ना एनर्जी सेक्टर के रिलेटेड, that कहां पे इकोनॉमी के हिसाब से कैसे इनहांस हो रहा है, तो उसका कंबाइंड एनालिसिस हमको यहां पर देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे नेशनल जियो साइंस अवार्ड 2022 जो कि प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा दिया गया था। और आ, इसके बारे में थोड़ा देख लेते हैं ये अवार्ड क्या है। देखो, इसको इंस्टीट्यूट किया गया है 1966 में। ये अवार्ड एनुअली दिया जाता है, किसके अंडर में? मिनिस्ट्री ऑफ माइंस के अंडर में दिया जाता है। एंड यस, मन रेगुलेट करती है, वही बेनिफिशियरीज को सेलेक्ट करती है। एंड यस, ऑब्जेक्टिव क्या है? टू ऑनर द इंडिविजुअल्स, वैसे इंडिविजुअल्स, वैसे टीम जिन्होंने वेरियस फील्ड ऑफ जियो साइंस में, वेरियस फील्ड ऑफ जियो साइंस में कुछ ना कुछ चीजों को अचीव किया हो, राइट। और इसके लिए अवार्ड जो दिया जाता है, अवार्ड में देखो एक तो सर्टिफिकेट दिया जाता है और कैश प्राइज दिया जाता है। कैश प्राइज किन किन को दिया जाता है? देखो कुछ कुछ हायरार्कीज है, दैट इज एक है national geo science award for life time achievement जिसमें 5 लाख तक का कैश प्राइज है। एक है नेशनल जियो साइंस अवार्ड जिसमें 3 लाख तक का कैश प्राइज है, और एक है national young geo scientist award जिसमें 1 लाख का तो कैश प्राइज है बट साथ ही साथ 5 लाख, लाख तक का रिसर्च ग्रांट प्रोवाइड किया जाता है, ठीक है। और ये जो अवार्ड बनी है ये कहीं ना कहीं एग्जेम्प्ट है आपको इनकम टैक्स एक्ट से, दैट इज लोगों का इनकम टैक्स कटता है ना, है ना, तो इनकम टैक्स से ये चीज कहीं ना कहीं एग्जेम्प्ट किया हुआ है। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे टेली मानस के बारे में। Tele MANAS stands for the tele mental health assistance and network across state.
That is what Telemanas is. Now ये helpline has reached significant milestone क्योंकि इसको लॉन्च किया गया, किया गया था 2022 में ministry ministry of health and family welfare के अंडर। ये क्या करती है, एक्नॉलेज करती है mental health crisis in the wake of COVID 19 pandemic. और ऑफ कोर्स एक्नॉलेज किया था क्योंकि कोविड 19 पैंडेमिक के समय में अगर देख लीजिएगा, of course mental health was not at all good for each and everybody. So that's why this digital platform has been established. और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अनाउंस भी किया है that national tele mental, uh, health program जो है यूनियन बजट 2022-23 में ऐड भी किया था, उसी के अंडर टेलीमानस भी, uh, यू नो लॉन्च किया गया है। आशा करता हूं दैट आप चीजों को समझ में आए होंगे दैट इसमें ऑफ कोर्स टेलीमानस जब है, जब national, uh, sorry tele mental assistance and network across states, मतलब ओवरऑल स्टेट्स में जो है ये digital mental health network create करेगा जो क्या विथस्टैंड करेगा चैलेंजेस जो कि ऑफकोर्स एम्पलीफाइड हुआ था by pandemic and of course mental health का ट्रीटमेंट भी इनडायरेक्टली हमको यहाँ से एक्सेस मिल सकता है, राइट। सो इसी के साथ हम लोगों ने जो जो चीजें देखी उसको अगर जल्दी से रिकॉल एक बार करें, जो, जो हम लोगों ने क्या क्या डिस्कस किया आपके साथ। सबसे पहला था Assam Tribune से ये लिया गया था, जहां पे असम का जो रैंक है एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स में काफी ज्यादा पुअर है। जितने भी सारे हमारे स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज है उसमें रैंक जो है काफी ज्यादा पीछे है, 21 रैंक है। And what are the reasons? Yes, in poor infrastructure, poor connectivity, poor R and D and trade support. उसके बाद हम लोगों ने डिस्कस किया मरीन हीट वेव्स के बारे में, हम लोगों ने बात किया मरीन हीट वेव्स क्या होता है, what are the impacts of marine heat waves, वो भी चीजें हम लोगों ने देखा और क्या क्या रीजंस थे मरीन हीट वेव्स के। नेक्स्ट हम लोगों ने Gaganyaan human space flight missions के बारे में बात किया और यस उसके बारे में कुछ कुछ डिटेल्स हम लोगों ने देखा जो कि ऑफकोर्स प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव में बहुत ही ज्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट है। क्यों ये इंपॉर्टेंट है हमारे देश के लिए, वो भी हम लोगों ने देखा। हम लोगों ने बात किया इंडिया क्लाइमेट एनर्जी डैशबोर्ड के बारे में जो कि ऑफकोर्स नीति आयोग के द्वारा रिलीज किया गया था। और finally we have seen the national geo science award के बारे में एंड यस टेलीमानस के बारे में। So this was all about the discussion for today's session and, uh, मिलते हैं हम सब आप सबके साथ नेक्स्ट सेशन में। Till then bye bye, take care and thank you for listen to this whole video. Thank you very much.